लेकिन कल एक बड़ी घटना घट गई नवादा में जिसको आप सभी ने कवर भी किया था सत्तर असी महादलित परिवार के घर को जलाया गया और उन नवादा से एक किलोमिटर भी नहीं है जहां कलक्टर सहाब बैठते हैं, एसपी सहाब बैठते हैं महादलितों के नाम पर सत्ता में आने वाले लोगों से हम पूछना चाहते हैं कि इस तरह की अगर घटना घटी तो यह किसकी जबाब देगी है और उभी एक ऐसे छोटे जमीन के मामले को लेकर जिसका म्यूटेशन का केस चल रहा है जिनका घर जलाया गया उनके पास भी पेपर है और जिन लोगों ने जलाया उनके पास भी पेपर है तो जब तक वो हैसला नहीं हो जाता है तब तक इस तरह का बारदात नहीं होना देगी लेकिन यह हुआ और कोई भी चाहे सरकारी पक्ष के लोग हों या किसी अन्य पार्टी के लोग किसी ने उनकी सुधी नहीं ली थी सुबह से ही कांग्रेस का जो जिला कमिटी है कांग्रेस की जो नेता थे सब और那 पीने का परबंद से लेकर सारा कुछं पांग्रेस पार्टी कर रही थी यहां जो दोनों मेरे नो नियुक्त के सेक्रेटरी हैं तो सीरी पासी जी और साहनवाज जी यह लोग पहली बार आ रहे थे फिर मीटिंग जैसे ही समाप हुआ मैं खुद गया और तब को साड़ी धोती कि वहां पांच पांच सो बटवाने का काम हम लोगों ने वहां सामने किया मनोज राम जी सासा राम के एंपी जो थे वो भी मेरे साथ में थे नीट्यू सिंग वहां की जो लोकल एमेले है वो बढ़ चड़ कर इससा ले रही थी मंटन सिंग जो गिला कॉंग्रेस कमिटी के साथ समगरी से लेके सब कुछ का प्रबंद कांग्रेस पार्टी ने किराया और हम वहां घोष्णा करके आएं कि अगर सरकार साथ दिनों के अंदर ये इनका घर नहीं बनवाती है तो कांग्रेस पार्टी अपने खर्चे से उनका घर बनाएगी यहां एक बड़ा सवाल है कि मांजी जी का उसमें बजो बयान आया या और जो भारतिय जन्ता पार्टी के साथियों का बयान आ रहा है वही लोग सरकार में हैं दोनों एक जगा कोई भारत सरकार में हैं कोई राजे की सरकार में हैं और किसी को वहां जाने की फुर्सत नहीं केवल बैठे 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 बयान देकर और इसका लीपा पोती लोग करना चाहते हैं हम लोगों ने आगरा किया है सासन प्रसासन की लोगों से कि इस मामले को तुरत सुल जाईए नहीं तो कांग्रेस सड़क पर उतर के और इसका बिरोद करेगा